आज हम यहां पर यूटी सरकार का विरोध परदेशन कर रहे हैं और केंदर सरकार और 36 सरकार से अपील भी कर रहे हैं देखे जिस परकार से शनिवार को एक अमला होता है नक्सिलियों के दोरा जिसमें 25 जमान शहीद हुए और 32 से ज़्यादा गायल हुए उसी दोरान हमारे एक देश का वेटा जो जम्हू परनाई का रहने वाला है राकेशन सिंग मनास वो मिसिंग हुआ बाद में पता चला कि वो नक्सिलियों की ग्रिफ्त में हैं लेकिन आज 6-7 दिन हो गए कि अपन परिवार की कोई नहीं किया मजबूरन उनको अगनूर रोड जो है वो बंद करना बड़ा चार से पांच गंड़े उन्हों रोड बंद गया तब जाके डीसी और ऐसेट भी वहां पहुचे तो मेरा यह पूछना चाहता हूं कि जब कोई जवान जो है इस परकार से मिसिंग होता है तो उस परिवार की सुद्ध लेने वाला पूर है देखिए इस स्टेट के सरवसरवाज वो नोसीह हैं और उनकी ये दायीत बंता था कि उस परिवार में जाना और उस परिवार का जो है वह उनका सुद्ध लेना और उनको शतामना देना लेकिन यहां कोई भी वापस लाया जाए और उनके परिवार से वापस लाया जाए जिस परकार से उनकी बेटी एक बाबु अपील भी करती नजर आई जो करी मीडिया में नजर आई कि मेरे पापा को वापस है इसके ओपर दियान देते हुए परदान मंतरी जी और वो तूरण इसके ओपर एक्षन ले और जल्द से जल्द उस जमान को वापस उसकी बेटी से जो है उसके पापा को मिलाया जाए यही आज हम अपीब जो है वापिजलो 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 वापिजलो